मित्रों नमस्कार। हमारे Astrosoul कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज हम आपके समक्ष चर्चा करने जा रहे हैं हमारे तारामंडल के या हमारे भचक्र के एक महत्वपूर्ण ग्रह shani dev के बारे में। मित्रों, shani dev हमारे जन्म कुंडली में जो मुख्य रूप से नौ ग्रह माने जाते हैं, जिन पर सभी का दारोमदार अर्थात जन्म कुंडली का दारोमदार इन नौ ग्रहों पर ही निर्भर करता है। इन नौ ग्रहों को बारह राशियों का स्वामित्व प्रदान होता है, जिसमें से shani dev को मकर और कुंभ दो राशियों का स्वामित्व प्रदान है। मकर और कुंभ इनकी अपनी स्वयं की राशि हैं और शुक्र की राशि में ये बीस अंश तक उच्च के कहलाते हैं। वहीं मेष राशि में ये बीस अंश तक नीच के कहलाते हैं। मित्रों, शनि ग्रह अपने आप में एक ऐसे ग्रह हैं जिन्हें जन्म कुंडली में न्याय का देवता कहा गया है। अर्थात मनुष्य जो भी कर्म करता है, समय आने पर ये उसके कर्मों का फल उसी रूप में, यदि शुभ कर्म किए हैं तो शुभ परिणाम, और ख़राब कर्म यदि किए हैं या उससे भूलवश या त्रुटिवश हुए हैं तो उनका परिणाम shani dev अपने भुक्ति काल में, अपने विंशोत्तरी महादशा में या shani ki sadhesati या ढैया के दौरान ये उसका भुगतान करते हैं। निश्चित तौर पे मनुष्य को जैसे ही उसके कर्म होते हैं उसके अनुसार ये फलदाता माने जाते हैं। अतः एक मायने में ये यम के भाई कहलाते हैं। shani dev यूँ तो रंग रूप में काले माने जाते हैं और इनका जो आकार है नभमंडल में वो हमारी पृथ्वी से नौ गुना अधिक बड़ा है। ये जो है shani dev अपने आप में विद्वानों के द्वारा शास्त्रों में इनका ऐसा महिमा मंडन किया गया है कि सामान्य जन इनके नाम से ही भयभीत हो जाता है। ये बहुत डराने वाले अपने आप में ग्रह माने जाते हैं, किंतु ऐसा नहीं है मित्रों। यदि आपकी जन्म कुंडली में shani dev अच्छी स्थिति में विराजमान है, बलवान होकर स्वराशि में मित्र राशि में, उच्च राशि में या अपने त्रिषडाय के स्वामी ना होकर छठे आठवें बारहवें के स्वामी न हो और शुभ घरों में विराजमान हो, शुभ राशि में विराजमान हो, तो शनि अपने भुक्ति काल के दौरान अपनी विंशोत्तरी महादशा में ये बहुत धन, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा प्रदान करने वाले ग्रह भी होते हैं। तो इनसे उस प्रकार से डरने की आवश्यकता नहीं है जैसा आमतौर पर शनि के नाम से लोग भयभीत हो जाते हैं। किंतु हाँ, मनुष्य को निश्चित तौर पे ये प्रयास करना चाहिए कि अपने कर्मों को शुभ बनाए रखें, अच्छे कर्म करें, तो उसको shani dev से क्या किसी भी अन्य ग्रह से भी डरने की आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि यदि आप शुभ कर्म करेंगे तो उनका परिणाम भी शुभ ही होगा। मित्रों, shani dev को लाल किताब में ऐसा माना गया है, यदि राहु जन्म कुंडली के पहले घर से लेकर छठे घर तक विराजमान हैं तो shani dev जन्म कुंडली में खराब माने जाते हैं और उस स्थिति में ये कहीं भी बैठे हों, किसी भी राशि में बैठे हों, ये एक तरह से सुप्त माने जाते हैं, ये अपने अच्छे परिणाम नहीं देंगे। शनि खराब तो जन्म कुंडली में बहुत कुछ खराब माना जाता है। shani dev जनता का प्रतिनिधित्व करने वाले जनप्रतिनिधि सूर्यपुत्र हैं और ये मजदूर वर्ग, मेहनत मशक्कत करने वाले लोगों का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसलिए यदि आप shani dev को प्रसन्न करना चाहते हैं तो जो गरीब तबका है या मेहनत मजदूर के लोग हैं उनकी मदद करनी चाहिए और उनका हक, उनके परिश्रम या उनका पारिश्रमिक जो है वो नहीं रोकना चाहिए, उसको तुरंत दे देना चाहिए। shani dev अपने आप में इस तरह से माने जाते हैं कि यदि shani dev की साढ़सती जातक पर आने वाली है तो वह जातक का खराब समय होता है। साढ़सती क्या होती है मित्रों और ढैया क्या होती है? जो हमारी चंद्र राशि होती है उससे पहले घर से मान लीजिए किसी की मेष राशि है और shani dev चूँकि एक राशि में ढाई साल के लिए रहते हैं, मीन राशि में आ गए हैं, अर्थात गोचर में जैसे सब ग्रह जो है अपना परिभ्रमण करते रहते हैं उसे गोचर कहते हैं। जन्म कुंडली में हमारे जन्म के समय ग्रह जहाँ बैठा हुआ था वो एक अलग बात है, लेकिन उसके पश्चात लगातार ग्रह परिभ्रमण करते रहते हैं। उसी परिभ्रमण के दौरान यदि शनिदेव हमारी चंद्र राशि से एक घर पहले आ गए हैं, यानी कि मेष राशि वालों के लिए यदि वो मीन राशि में आ जाते हैं तो समझ लीजिए मेष मेष राशि वालों पर साढ़े सती शुरू हो गई है। तो ढाई साल वो मीन राशि में रहेंगे, फिर ढाई साल वो मेष में रहेंगे और ढाई साल वो वृष में रहेंगे। तो ये जो साढ़े सात साल हैं ये साढ़े सती कहलाएगी। और जन्म कुंडली में कहीं भी बैठकर हमारी राशि यदि शनिदेव से छठे अथवा दसवें घर पर पड़ती है तो उन उन राशियों को, जो राशियां शनिदेव से छठे अथवा दसवें भाव में पड़ती हैं, तो उन राशियों पर ढैया कहलाती है, वह भी ढाई वर्ष तक रहती है। मित्रों, शनिदेव अपने आप में अन्य चार ग्रहों की तरह पांचवें ग्रह ये भी माने जाते हैं, जिनकी गिनती पंच महापुरुष योग में गिनी जाती है। जन्म कुंडली के जो केंद्र के पहला, चौथा, सातवां, दसवां, ये जो चार भाव हैं, इन भावों में यदि कोई भी ग्रह, अर्थात ये जो पांच ग्रह हैं, जिनमें से आप समझ लीजिए कि गुरु हैं, मंगल हैं, बुध हैं, शुक्र हैं और शनि हैं, ये पांच ग्रह यदि अपनी अपनी राशि में या अपनी उच्च की राशि में इन केंद्रों में बैठते हैं तो ये पंच महापुरुष योग का निर्माण करते हैं, जिसमें से शनि यदि अपनी मकर या कुंभ राशि में अथवा अपनी उच्च की तुला राशि में केंद्र में बैठते हैं तो उस योग का नाम होता है शश योग। मित्रों, यह जो शश योग है यदि जन्म कुंडली में बनता है और ये इस स्थिति में बनता है कि शनिदेव की जो दूसरी राशि है वो निश्चित तौर पे अगर मान लीजिए चौथे घर में बन रहा है तो संभवतः दूसरी राशि पांचवें घर में बने, तो पहले चौथे और दसवें घर में ये संभावना रहती है, मुख्य रूप से चौथे और दसवें घर में ये संभावना रहती है कि इनकी दूसरी राशि जो है वो त्रिषडाय में नहीं पड़ती है। उस स्थिति में जब इनकी दूसरी राशि त्रिषडाय में न पड़े तो ये जो शश योग है ये बहुत बलवान योग माना जाता है और इस स्थिति में जातक को फर्श से अर्श तक पहुंचा सकता है। तो जातक कितना ही गरीब परिवार में हो, कितनी विपरीत स्थितियों में उत्पन्न हुआ हो, उसे ये खाकपति से करोड़पति बनाने की क्षमता रखता है। अपने आप में ये चूँकि रंग रूप में काले माने गए हैं, श्रमिकों के कारकत्व में ये आते हैं और व्यापार के दृष्टिकोण से लोहा, लंगर, लकड़ी, कोयला, पेट्रोल, ऑयल किसी भी प्रकार का या गैसेस, इनसे संबंधित जो कार्य व्यापार हैं, खनन आदि के कार्य हैं, और आप समझ लीजिए जुडिशरी में यानी कि न्याय की चूँकि देवता हैं तो न्यायाधीश के पद को भी ये पॉजिटिव होने पर जन्म कुंडली में यदि बलवान होकर बैठे हैं तो उस स्थिति में न्यायाधीश तक भी ये बना सकते हैं। और जो जो कारकत्व हमने यहाँ बताए हैं, इन कारकत्वों में यदि जन्म कुंडली जिनकी है वो जातक यदि इन दिशाओं में, इन व्यापार में या इन क्षेत्रों में नौकरी करने की कोशिश करता है तो ये उसे सफलता प्रदान करते हैं और वो बहुत अच्छी स्थिति को प्राप्त कर लेते हैं। मित्रों, शनि के बारे में मैंने संक्षेप में आपको यहाँ बताया है। इससे पूर्व भी हम शनि का एक एपिसोड आपको डाल चुके हैं, वहाँ हमने विस्तृत चर्चा की हुई है। तो यहाँ इस परिचय में एक सामान्य सी चर्चा आपके सामने रखी है। शनि यदि आपकी जन्म कुंडली में विपरीत स्थितियों में बैठा है, अर्थात अपनी नीच की कुंड राशि में बैठ गया है, मेष राशि में बैठ गया है, वृश्चिक राशि में बैठ गया है, या वह कर्क राशि में है या सिंह राशि में है, या जन्म कुंडली के छठे आठवें बारहवें में या नवमांश में भी छठे आठवें बारहवें में बैठा है, तो इन स्थितियों में शनि को कमज़ोर माना जाता है और उसके खरा खराब परिणाम होते हैं। यदि जन्म कुंडली में शनि खराब परिणाम दे रहा है या वह शनि अपनी साढ़े में या ढैया में खराब परिणाम उत्पन्न कर रहा है, तो इस स्थिति में हमें निश्चित तौर पर शनि का उपाय करना चाहिए। भगवान महावीर जी की, हनुमान जी की शरण जाना चाहिए। हमें हनुमान चालीसा और हनुमान जी को चोला चढ़ाना या हनुमानाष्टक, हनुमान बाहुक आदि का हमें सहारा लेना चाहिए। और शनिवार के दिन पीपल पर जाके सूर्योदय से पूर्व या सूर्यास्त के पश्चात हमें पीपल पर जाकर सरसों के तेल का दिया जलाना चाहिए। उस स्थिति में काली वस्तुओं का, काले वस्त्र का, काली कील का, लोहे का अथवा सरसों के तेल का, लोह पात्र का, इन काले उड़द का, काले तिल का, काली वस्तुओं का हमें एक तरह से दान करना चाहिए। और छाया दान या सतनजा आदि का दान करके हमें इनकी पीड़ा से, इनके कोप से निजात पाने का प्रयास करना चाहिए। यदि हम इन उपायों का सहारा लेते हैं तो निश्चित तौर पे हमें कुछ ना कुछ राहत अवश्य मिलती है। मैं समझता हूँ आज के इस एपिसोड में शनि के संदर्भ में जो हमने बताया है वो आपको अच्छा लगा होगा। मित्रों, यदि इस विषय में कोई जिज्ञासा है, आप हमसे बात करना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, तो आप हम पे हमारे फ़ोन पर या हमारे कमेंट में, कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके हमसे संपर्क करके हमसे बातचीत कर सकते हैं। मैं समझता हूँ ये हमारा प्रयास आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे इस कार्यक्रम को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मित्रों, आज हम ये अपने नौ ग्रहों के बारे में, जिसका यह अंतिम ग्रह बचा हुआ था, हमने ये चर्चा पूर्ण कर दी है। अब हम फिर मिलते हैं आपसे नए विषयों के साथ में ज्योतिष के संबंध में। आज के लिए इतना ही पर्याप्त है। धन्यवाद। नमस्कार।